Jai Guru Ji, Shukrana Guru Ji, सारी संगत को जय Guru Ji. अगर आप भी नई संगत हो और Guru Ji से अभी अभी जुड़े हो तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। Guru Ji की संगत को पता है कि Guru Ji बड़े ही प्रैक्टिकल हैं, हमें हर बात को छोटे-छोटे अनुभव करा के समझा देते हैं। अब एक इंसान हर तरह के दुख और सुख का अनुभव करता रहा तो उसका सारा जीवन इसी में चला जाएगा। इस कारण Guru Ji की अलग संगत को अलग-अलग अनुभव होते हैं। बार-बार Guru Ji कहते हैं अपने सत्संग शेयर करो। उसके पीछे ये मकसद भी है कि इस अनुभव की जानकारी सभी संगतों को मिले। अब जैसे कहा जाता है कि आगे खतरा है, इसका मतलब है कि किसी ने उस खतरे को भांपा और फिर जाकर ये बोर्ड लगाया। उसके इस अनुभव को यदि हम सच मानकर आगे ना बढ़ें तो बिना झेले हम मुसीबत से बच सकते हैं। संगत के सत्संग में हमारे बड़े सारे सवाल का जवाब Guru Ji देते हैं। हम भी अपना सत्संग शेयर करें, तभी तो दूसरों को जवाब मिलेगा। हर साल दोनों नवरात्रों के समय संगत थोड़ी सी कंफ्यूज हो जाती है, खास करके जो नई संगत जुड़ी है, सालों से फास्ट करते आए, शुद्ध भोजन करते आए और अब जब Guru Ji के सत्संग में जाते हैं तो लंगर, जिसमें कि लहसुन प्याज सभी कुछ रहता है, हम खाते हैं। पंडितों ने और उसके बाद हमारे माता-पिता या सास ससुर या जो भी बड़े हैं परिवार में, उन्होंने व्रत को इतना महत्व दिया है भगवान को रिझाने में कि कोई भी सोच में ना पड़ जाए। हम Guru Ji वाले हैं, Guru Ji यानी रब, यानी पाना भी है तो Guru Ji को ही। अब बिना Guru Ji की आज्ञा माने कोई कैसे Guru Ji को पा सकता है। Guru Ji ने फास्ट को कभी बढ़ावा नहीं दिया, जबकि कई संगत को वो फास्ट के लिए कहा भी करते रहे हैं। पहले भी सत्संग शेयर कर चुकी हूँ कि जब ऐसे ही फास्ट के दिनों में एक संगत Guru Ji से नज़र बचा बचा कर छुप रही थी छोटे मंदिर में कि Guru Ji हमें लंगर खाने को ना बोल दें। Guru Ji ठहरे अंतर्यामी, उन आंटी को बुलाया और कहा कि वो किचन में जाकर देखें कि क्या हो रहा है। जब आंटी रसोई में गई तो देखती हैं कि नौ देवियां लंगर बना रही हैं। आकर Guru Ji के चरणों में पड़ गई और लंगर प्रसाद ग्रहण किया। Guru Ji ने बड़े प्यार से ये समझाया हम सभी को कि नौ देवियां जो उन्हीं में बसी हैं, लंगर प्रसाद तो उनका भी प्रसाद है, फिर उसे ना खाकर हम देवी को कैसे खुश कर सकते हैं।
Guru Ji ने ये भी समझाया है कि सिर्फ लंगर जो मंदिर में बना है उसे ही हम खुश होकर खा रहे हैं, और घर में यदि लहसुन प्याज खाने में पड़ गया तो फिर उधेड़ बुन में लग जाते हैं। हम ऐसा ना करें। Guru Ji के जिस भी मैसेज को फॉलो करना है उसे पूरा फॉलो करें। अब जैसे कि झूठ नहीं बोलना है, निंदा चुगली नहीं करनी है, तो ये सिर्फ किसी फिक्स समय के लिए थोड़े ही है। हर पल हमें अलर्ट रहना है कि हम कहीं निंदा चुगली में तो नहीं पड़ गए, कहीं हमसे झूठ तो नहीं बोला जा रहा है। कई बार लोगों की आदत ऐसी हो जाती है कि वो अपने अहम को बरकरार रखने के लिए, जैसे कि लोग हमें गलत ना समझें, झूठ पर झूठ बोले जाते हैं। छोटी सी भी बात किसी ने पूछ ली कि ये गड़बड़ कैसे हो गई, बस झूठ शुरू हो जाता है। सोचते हैं यदि हम सच कहेंगे तो सामने वाला और भी गुस्से में आ जाएगा। ऐसे कई विचार उन्हें ऐसा करने पर मजबूर कर देते हैं। वो भूल जाते हैं कि एक सच बोलने से उनके इतने झूठ बच जाएंगे। हम संगत हैं, हमें इन सभी गलतियों की आज्ञा नहीं है। हम ये गलती कर रहे हैं तो हमें इस बात का पता होना चाहिए कि हमें आज या कल इसे छोड़ना ही पड़ेगा। इसका सबसे सरल तरीका है अपनी पिछली बात को याद करें जब हमने झूठ बोला, और चिंतन करें कि कितना झूठ बोला। जब हम चिंतन करते हैं तो हम अपने आप के साथ होते हैं और अपना आप कभी झूठ नहीं बोलेगा। उसे पता है कि कितना हमें पता था और कितना हमने फ्रेम किया। हम खुद से सच बोल सकते हैं क्योंकि कोई देखने या टोकने वाला नहीं है। अब आगे इस बात पर चिंतन करना है कि यदि हम सच बोल देते तो क्या होता। जब दोनों बातों का चिंतन हम कर लेते हैं तो पाते हैं हमेशा सच का ही पलड़ा भारी है। कभी लगे कि सच बोलने का परिणाम सही नहीं होगा, ऐसे में चुप्पी साध लेना हितकर है। हमें सच बोलने का अभ्यास करना ही होगा। Guru Ji ने बड़े मंदिर में हमें बहुत कुछ सिखाया है। जब चार संगत के साथ खाते हैं तो उसका जो आध्यात्मिक पहलू है उसे तो कई बार शेयर कर चुकी हूँ। अब संसारिकता के हिसाब से देखें तो Guru Ji ने उम्र, जात, लिंग, अवस्था और हैसियत जैसे भेदभाव को एक ही थाली में खिलाकर मिटा दिया है।
हम जब शुद्ध भाव से वहाँ किसी भी तीन संगत के साथ लंगर करते होते हैं, वही भाव हमें बाहर की दुनिया में भी रखना है। वहाँ तो हम प्यार से खाते हैं और मंदिर से निकलते ही इसका उसका या तेरा मेरा छोटा बड़ा करना शुरू कर देते हैं। इसका मतलब हमने सही ब्लेसिंग्स ली ही नहीं। एक एक कण जो हम प्रसाद समझ खा रहे हैं, यदि वही भाव अपने घर के बने रसोई में भी रखें तो ये भी प्रसाद हो गया समझें। गुरुजी हमारे भाव को ब्लेस करते हैं। एक बुजुर्ग संगत का सत्संग शेयर करती हूँ। उन्हें पेट की और पचने की समस्या थी। गुरुजी ने बुलाना शुरू किया तो सोमवार को अक्सर समोसा और लड्डू प्रसाद खाने को मिलता है। वो मिर्च ज़रा सी भी नहीं खा सकती थी, पर गुरुजी का नाम लेकर खाया करती और पेट दुरुस्त ही रहता। कभी कोई समस्या ही नहीं हुई। समोसा या पूरी प्लेट लंगर खाने के बाद भी सदैव कहती भी कि गुरुजी ने ये गजब का आश्चर्यजनक ब्लेसिंग्स दी हैं। पर उनका ये विचार सिर्फ प्रसाद तक ही रहता था। घर के खाने में वही पुरानी आदत कि ये नहीं खाएंगे या वो नहीं पचेगा, जबकि हकीकत में गुरुजी ने उन्हें ये खिलाकर समझाया कि वो सब पचा सकती हैं। इतना ही नहीं, कभी-कभी गुरुजी के लंगर की मात्रा देखकर उनके घर वाले सोच में पड़ जाते कि कैसे ख़त्म कर पाएंगी, पर ख़त्म करती और कभी कोई पेट की समस्या हुई ही नहीं। पर घर में परिवार वाले कभी दो चम्मच चावल या आधी रोटी भी ज़्यादा दे देते तो बीमार होने का डर उन्हें सताने लगता। कई बार हमने देखा है संगत अपने को परोसे लंगर से कुछ वापस कर देती है। उन्हें पता है कि ये दवा है उनके सभी बीमारियों का। कहने को तो सभी लंगर को दवाई या प्रसाद कहते हैं, पर वो खुद से सवाल करें कि जब डॉक्टर कोई दवा लिखता है, क्या हम कहकर उसका डोज कम या ज़्यादा करा सकते हैं? नहीं करा सकते। तो संसार के मालिक जो डॉक्टर की डॉक्टरी भुला देते हैं, जब अपना इलाज करते हैं, उनकी दवाई की डोज को हम कम ज़्यादा कैसे कर लेते हैं? हमें नहीं पता है कि अपने अंदर हम कौन सी बीमारी को लेकर घूम रहे हैं। गुरुजी को पता है तो उन्हें इलाज करने दें। दवाई सही नहीं मिली तो बीमारी भी लंबी चल सकती है। ये सब कुछ भी प्रभावी नहीं है यदि हम भाव शुद्ध नहीं रखते हैं।
Guru Ji से जुड़ने के बाद जब हम हर पल उन्हीं का सिमरन करते हैं तो हमारे साथ होने वाले सभी चीज़ों में Guru Ji ही हैं। हमारी सुबह से लेकर सोने या सोने के बाद की भी एक्टिविटी Guru Ji के साथ ही चलती है। ऐसे घरों में सब कुछ गुरुमय होता है। कुछ भी ऐसा हो ही नहीं सकता जो Guru Ji ने प्लान ना किया हो। हमने बस अपने और परिवार वालों के लिए भाव शुद्ध रखने होंगे। घर के खाने का भी एक एक बूंद लंगर समझकर खाएं। खुद महसूस करेंगे कि हम सब कुछ खा सकते हैं और सब कुछ हजम भी कर सकते हैं। थोड़ा कम खाकर भी पेट भरा महसूस होता है और ज़्यादा खा लिया तो भी सब कुछ सही रहता है। हम महाशिव की लीला में हैं, ये भूल जाते हैं बार बार, और कहीं तो प्रसाद और कहीं कुछ और मनाने की गलती कर जाते हैं। जब हम गुरु के हो गए तो हमारे द्वारा होने वाला हर काम भी गुरु का ही होता है। हम कर्ता भाव से मुक्त होकर आनंद में जीवन गुजार सकते हैं। पर हम अभी क्या करते हैं, मैं ये नहीं खाती, मुझे ये पसंद नहीं है, मैं मेरे को वो खाने की इच्छा नहीं है, जैसी चीज़ों में ही रह जाते हैं। जो भी आया सामने वही लंगर है, Guru Ji का भेजा हुआ है। उसी प्रेम से हम खाएं और चमत्कार जो Guru Ji दिखाते ही रहते हैं, हम धैर्य रखकर चलते चलें। हमारी मंजिल इतनी जल्दी हमारे सामने होगी, हमें पता ही नहीं चलेगा कि कब हमने कर्म कटा लिया। जब कर्म कटवाते हैं तो तकलीफ़ तो होती है, पर जब अपने ही घर में माँ या पति या बेटे द्वारा ऐसे ऐसे बिंदुओं पर उलझन पैदा होते देखती हूँ तो बस हंस पड़ती हूँ। Guru Ji ने कितना आसान बना दिया है कर्म कटवाना, कहीं बाहर भी नहीं जाना पड़ता। घर परिवार में ही एक दूसरे का कर्म काटने को हमेशा तैयार रहते हैं हम। ये सोचते और समझते ही सारी परेशानी दूर हो जाती है। हम शांत होकर उस परिस्थिति से निकलने की कोशिश करते हैं और क्योंकि हम पॉजिटिव हैं तो पॉजिटिविटी से निकलने की कोशिश करते हैं। हम आसानी से निकल भी जाते हैं। यदि हम इन उलझनों को अपने रास्ते में बाधा समझकर चलते तो ज़रूर वहीं फंस कर रह जाते, पर ये तो महाशिव द्वारा एक तरह का वरदान है जिसे पाकर हम पार उतर सकते हैं। Guru Ji हर पल हम पर काम करते रहे हैं। धैर्य रखें और बढ़ते चलें। Jai Guru Ji, Shukrana Guru Ji.